हमारे छत्तीसगढ़ के कांग्रेस सरकार के कैबिनेट के कुछ फैसले आज आए हैं। हमारे छत्तीसगढ़ के कर्मचारी साथियों को ये मोहरा बनाकर, उनको उलझाकर Newpensionscheme और oldpensionscheme के बीच में ये अपना राशि दुरुपयोग करने की योजना बना रहे हैं। इनका दो ही उद्देश्य है, चौदह परसेंट राशि कर्मचारियों के खाते में जो दिया जाता था उसे ना देना पड़े, और दूसरा दो हज़ार चार से दो हज़ार बाईस तक अठारह सालों में राज्य सरकार ने कर्मचारियों के खाते में जो पैसा जमा किया है उसका दुरुपयोग किया जा सके, उसको ये लेकर के दुरुपयोग कर सके, इसीलिए ये, ये बातें कर रहे हैं। आज इन्होंने कंडीशन लगा दिया कि oldpensionscheme जो जारी होगी उसके पहले राज्यांश की राशि जो जमा हुई अठारह सालों में और उस पर जो ग्रोथ हुआ है, जो मूलतः कर्मचारी को ही दिया गया है, वो कर्मचारी का ही पैसा है, उसको राज्य सरकार को जो जमा करेगा उसी को oldpensionscheme का ये लाभ देंगे। वो तो कर्मचारी का पैसा है, केंद्र से एनएसडीएल से उसको ही वो पैसा मिलना है, उसे जमा करने की आखिर शर्त क्यों लगा रही है सरकार, ये मुख्यमंत्री जी? ये कुल मिलाकर के जो बीस साल बाद जो सरकार बने उसे ओल्ड पेंशन देना पड़े और आज चौदह परसेंट देना ना पड़े और अठारह सालों में जो राशि जमा की गई है कर्मचारियों को जो दिया गया है उसको ये लेकर के दुरुपयोग कर सकें, इसलिए ये सब बातें कर रहे हैं। दूसरी ओर हम देखते हैं शाला मरम्मत के नाम पर सात सौ अस्सी करोड़ रुपए ये जारी करने की बात कर रहे हैं। पूरे प्रदेश में आप देख सकते हैं इस पैसे को ये कमीशन खोरी करेंगे, शाला मरम्मत नहीं करेंगे, फर्जी बिलिंग करेंगे, इनके कमीशन खोर एजेंट लोग जा जा करके उस पैसे को इकट्ठा करेंगे। स्कूलों की हालत आज पूरे प्रदेश में क्या है सब लोग देख रहे हैं। चंदूलाल चंद्राकर स्मृति मेडिकल कॉलेज की भी बात आज के कैबिनेट में आई है। भाई भतीजावाद का प्रतिम उदाहरण इस कांग्रेस की सरकार ने और इस मुख्यमंत्री Bhupesh बघेल ने प्रस्तुत किया है इस, इस मेडिकल कॉलेज के माध्यम से। इस हमारे प्रदेश के लिए अत्यंत दुर्भाग्यजनक है। इसी तरह से प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना की भी बात आज के कैबिनेट में आई है। मोदी जी ने कोरोना काल से प्रत्येक व्यक्ति को प्रति माह पांच किलो अतिरिक्त राशन लगातार दिया, लेकिन ये मोदी जी द्वारा दिए गए चावल को कोरोना काल में पंद्रह सौ करोड़ के चावल को ये खा गए हैं। उसे कब जनता को देंगे, उसका पैसा, उसका चावल कब जनता को देंगे, इसका जवाब इस कांग्रेस सरकार को, मुख्यमंत्री Bhupesh बघेल को और उसके कैबिनेट मंत्रियों को देना चाहिए।